सो, आज हम लेके आए हैं एक बहुत डिफरेंट तरह की वीडियो जो कि है unboxing बजट में gaming keyboard mouse combo set की। तो बहुत लोग आजकल gaming में है और बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि बजट में 1300-1500 रुपए के रेंज में बढ़िया कीबोर्ड एंड माउस कौन सा रहेगा। तो आज हम लेके आए हैं zebronics का कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो सेट। इसी करेंगे unboxing, चेक करेंगे हमें इसके अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और मैं लास्ट में बताऊंगा वीडियो के कि आपको बजट में zebronics का एक कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो सेट लेना चाहिए या नहीं। सो वेट किस बात कर रहे हैं, डायरेक्टली चलते हैं इस वीडियो में। So let's check it out. So ये है हमारा zebronics का Zeb transformer mouse and keyboard combo. अगर इसके ऑन बॉक्स फंक्शंस की या फीचर्स की बात करें तो हमें लेफ्ट साइड पर कीबोर्ड के फीचर्स दे रखे हैं जो कि है gold plated USB, multi coloured LED modes और साथ ही साथ हमें इसके अंदर थ्री ब्राइटनेस लेवल मिल जाते हैं कीबोर्ड के अंदर। बात करें माउस के फीचर्स की तो माउस के अंदर हमें देखने को मिल जाता है गोल्ड प्लेटेड यूएसबी जो कि दोनों में स्टैंडर्ड है, और सेकेंडली ब्रीदिंग एलईडी, हमें जो पैटर्न है इसका एलईडी का माउस के अंदर ब्रीदिंग टाइप का देखने को मिल जाता है। अब इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये हमारा कीबोर्ड और माउस। तो जैसे कि आप देखते हो ये हमें माउस देखने को मिल जाता है, इसके पॉलीबैग हटा देते हैं। फर्स्ट इंप्रेशंस में ये कहूँगा कि दिखने में जितना हैवी है उतना हैवी है नहीं, मतलब लाइट है, प्लास्टिक बिल्ट ही है इसकी, मेटल नहीं है और काफ़ी क्लिकी भी है। खैर तो हम review में चेक करेंगे और यूजेबिलिटी में चेक करेंगे कि कैसा है। और हम देख लेते हैं हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड एक्चुअली में मेटल बिल्ट है, ये जो हमें दिया गया है ये मेटल में है। और यस, कीबोर्ड से I am really impressed, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है और मैकेनिकल इसके जो बटन्स दिए गए हैं, साथ ही साथ आरजीबी लाइटिंग। तो चलो टेस्ट करते हैं। और हमें बॉक्स के अंदर इसकी कुछ यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाती है जिसका कोई नीड नहीं है, और ये पेपर है। तो फटाफट अब इसे अपने कंप्यूटर के साथ सेटअप कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं हमें इसके अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, कैसा परफॉर्मेंस में कैसा है, बटन्स कैसे है, कितना स्टर्डी है, कैसा इसका डिज़ाइन है, सारी चीज़ों की बात करेंगे। सो आइए चलते हैं। तो सबसे पहले बात करता हूं मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। और बिल्ड क्वालिटी में जैसे कि मैंने आपको इनिशियल इंप्रेशन में बताया था, काफ़ी बढ़िया कीबोर्ड है। लाइक ये जो मेटल है, ये मेटल काफ़ी बढ़िया है और ऐसा नहीं लगता कि आपको कहीं से भी वीक क्वालिटी का या फिर बेकार क्वालिटी का कीबोर्ड है। कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है। और जैसे कि आप आरजीबी लाइट देख सकते हो, बहुत सारे आरजीबी के फीचर्स अवेलेबल है। अब अगर मैं बात करूं इसके फीचर्स की कि हमें इसके आरजीबी में या फिर कीबोर्ड में क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, उस चीज़ की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये हमें फुल लेंथ कीबोर्ड देखने को मिलता है, जिसमें राइट साइड पर हमें प्रॉपर हमें हमारा नमपैड देखने को मिल जाता है और बहुत सारे बटन्स हैं और काफ़ी बढ़िया बटन्स है। अगर हम बात करें बटन के साउंड की या फिर क्लिकीनेस की, तो स्पेस बार की कुछ ऐसी साउंड है, एंटर की कुछ ऐसी साउंड है और बैक स्पेस की हल्की सी मफल्ड साउंड है। और बाकी बटन्स की अगर हम बात करें तो उनकी बहुत ही कम साउंड है। तो बटन्स में एज इन लाइक Space bar, enter, back space जो हमारे मेन बटन्स होते हैं वो तो काफ़ी अच्छा वर्क कर रहे हैं, बट अगर नॉर्मल बटन्स में भी हल्की सी क्लिकिंग साउंड आ जाती तो एक अच्छा और फैक्टर हो जाता। तो सबसे पहले तो लाइक आप कीबोर्ड लेके आए, अपना माउस लेके आए, आपने कंप्यूटर से लगाया, उसके बाद क्या करना है, सेटअप करना है। सेटअप करने के लिए क्या करना है, सिर्फ प्लग करना है। और उसके बाद मेन फीचर, लाइक आपने आरजीबी कीबोर्ड खरीदा है तो आपको चाहिए कि भाई आरजीबी के क्या क्या फंक्शंस है इसके, तो उसकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखो इसके अंदर यहाँ पर स्पेस बार के राइट साइड में फंक्शन और लाइट के बटन देखने को मिल जाएंगे। तो अगर हम इन बटन्स की बात करें तो इस बटन को आप प्रेस कीजिए, लाइट का कलर चेंज, फिर प्रेस कर दीजिए, लाइट का कलर चेंज, फिर प्रेस कर दीजिए, बंद। तो अगर आप क्यों बंद रखना है, आरजीबी कीबोर्ड है, क्यों बंद रखना है, नहीं रखना। तो लाइट बंद हो गई। अब हम, अब इसके अंदर एक बहुत बढ़िया फीचर है जिससे आपको लगेगा कि ये सांस ले रहा है। आपको क्या करना है, फंक्शन की को प्रेस करके लाइट वाले बटन को प्रेस करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसका दिल धड़क रहा है, आवाज़ भी आ रही है, देखो सांस ले रहा है। अरे मजाक कर रहा हूँ, सिर्फ लाइट है। तो कीबोर्ड सेटअप हो गया। अब इसके अंदर जो एक्स्ट्रा कीज हमें देखने को मिल जाते हैं, लाइक डायरेक्टली आप ऑडियो प्लेयर लॉन्च कर सकते हो फंक्शन की को दबा के। यहाँ पे एक रुपी का सिंबल जो आज की डेट में इंडिया में काफ़ी लोगों को नीड रहता है, तो वो हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है। लाइक आप डॉलर की जगह रुपी का सिंबल यूज करना चाहते हो, बिल्कुल करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ से डाल सकते हो। और कीबोर्ड हमें प्रॉपर एक फुल बढ़िया कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। इसके अंदर लाइट्स हमें आरजीबी नहीं देखने को मिलती, एक तरह से बैकलिट है। बैकलिट भी क्या कहे, फोर जोन्स में हमें लाइट दी गई है, लाइक इतने इतने जोन में, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ब्लू लाइट जल रही है, यहाँ पे ग्रीन जल रही है, यहाँ पर रेड जल रही है। तो जोन्स में लाइटिंग है, प्रॉपर बटन्स में एक पर्टिकुलर बटन में लाइट देखने को नहीं मिल जाती। पूरा कीबोर्ड एलिवेटेड है तो आपको मैकेनिकल फील, जो gaming फील है, प्रॉपर देखने को मिल जाएगी इस कीबोर्ड से। और बटन्स में लाइक एक चीज़ बताता हूँ, एक काफ़ी माइनर डिटेल है। gaming keyboard में क्या होता है, लाइक ये जो बटन्स है, जेड हो गया, एक्स हो गया, तो इसके अंदर से लाइट आती है, वो प्रॉपर बैकलाइट कीबोर्ड होते हैं, बट इसके अंदर लाइट नहीं ग्लो करती क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग की है और केवल नीचे की तरफ लाइट दी है। तो खैर वो एक माइनर सी बात है जो मैंने आपको बता दी कि भाई एक gaming keyboard में वो होता है ताकि आप रात में अगर gaming कर रहे हैं तो बटन्स प्रॉपर आपको दिखाई दे। बट कौन कीबोर्ड को देख के gaming करता है? नहीं करते। अच्छी बात यह है इसकी हमें ब्रेडेड केबल देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की है, साथ ही साथ इसकी ड्यूरेबिलिटी को वो बढ़ा देता है कि आपकी वायर जल्दी से कट के खराब नहीं होने वाली है। और इस कीबोर्ड की खास बात यह है, कीबोर्ड के नीचे से आप इस कीबोर्ड की हाइट को या फिर कीबोर्ड के एंगल को दो हाइट पे एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। लाइक टेबल कम ज्यादा ऊपर नीचे हो तो आप काफी आसानी से इस कीबोर्ड को अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो माउस हमें कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है और ये माउस हमेशा ही ब्रीथिंग मोड में रहता है और इसकी भी धड़कनों की आवाज सुननी है, रहने दो। तो ये माउस भी ब्रीथिंग मोड में रहता है और इसके अंदर बटन्स हमें चार देखने को मिल जाते हैं, लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और यहाँ पर दो बटन्स है जो कि फॉरवर्ड और बैकवर्ड के लिए है, जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है गेमर्स के लिए। लाइक इस, इनको आप कस्टमाइज कर सकते हो अपनी gaming के अंदर।
और साथ ही साथ आप नॉर्मल ब्राउजिंग वगैरह कर रहे हो तो फॉरवर्ड बैकवर्ड करने के काम आते हैं। इसके अंदर आपको चार डीपीआई ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने यूज के अकॉर्डिंग उस डीपीआई ऑप्शन को सेट कर सकते हो। बात करें बिल्ड क्वालिटी की, लाइक इग्नॉमिक्स की, माउस की काफी अच्छी है, हैंड में काफी अच्छा फिट होता है और यूजेबिलिटी भी काफी अच्छी है। कीबोर्ड और माउस दोनों की यूजेबिलिटी काफी अच्छी है। लाइक इसको आप यूज करोगे तो आप gaming भी अच्छी कर पाओगे, साथ ही साथ आपको gaming के अलावा और कोई काम भी करना है तो भी आप काफी अच्छी तरह से कर पाओगे। अब इसके अंदर जैसे कि आप देखोगे कीबोर्ड के अंदर यहाँ पर तो हल्का सा यहाँ पे हैंड रेस्ट टाइप का दिया गया है, बट यहाँ पर ये हैंड रेस्ट किसी काम का नहीं है, क्योंकि जितना बड़ा ये कीबोर्ड है हैंड डायरेक्टली हमारी टेबल पे ही रेस्ट करता है या फिर हमारे माउस पैड पे रेस्ट करता है, तो वो उतना बेनिफिशियल नहीं है। बट ओवरऑल ये कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो सेट काफी अच्छा है। तो ये कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो सेट बिल्कुल रिकमेंडेड है, मतलब बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, यूजेबिलिटी अच्छी है, कीबोर्ड के कीज अच्छे है, माउस के क्लिक्स अच्छे है, और इतनी सारी अच्छी चीजें होने के बाद इसका प्राइस भी अच्छा है, जो कि मैंने आपको बताया साढ़े तेरह सौ रुपये है। और साढ़े तेरह सौ रुपये में आपको डेफिनेटली परचेस कर लेना चाहिए। फ्लिपकार्ट की, अमेजोन की सेल में ये आपको और कम में भी देखने को मिल सकता है, या फिर आप कोई कार्ड डिस्काउंट लगाओगे तो वो आपके ऊपर है, आप कितना वेट करके लेना चाहते हो। और अगर आपको अभी ये परचेस करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप वहां से जाकर परचेस कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों अगर आपको कोई डाउट है या फिर कोई चीज ऐसी है जो कि आप इस कीबोर्ड के बारे में जानना चाहते हो जो मैं इस वीडियो में शायद कवर नहीं कर पाया, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उसको आपका रिप्लाई करके जरूर बताऊंगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए, मैं ऐसी बहुत बढ़िया बढ़िया टेक वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। So bye bye, have a nice day.